एक शीशे का कमरा बना दिया। बाहर से ऐसी दिखाई देता है जैसे आप शीशे के रूम में बैठे हो।
राम राम भाई सारिया ने आज हम आए हैं प्रमोद कसाना जी के यहाँ। गांव में बहुत ही शानदार और कमाल का घर बनाया हुआ है। इनके घर में शीशे से बने हुए कमरे हैं, खेती बाड़ी से जुड़े हुए इंसान हैं। तो चलिए चलते हैं और करते हैं भैया जी से बातचीत।
भैया नमस्कार।
नमस्कार जी, नमस्कार।
भैया अपना नाम बता दो।
मेरा नाम मास्टर प्रमोद कसाना है। ये गांव कोतवालपुर है। इस गांव कोतवालपुर में आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत।
अच्छा भैया, ये जो मैं आलीशान मकान देख रहा हूँ ये किसने बनवाया था?
नहीं, आलीशान तो खैर आप कह सकते हैं। ये मेरा घर है, छोटी सी कुटिया है। हम दोनों भाइयों ने बड़ी मेहनत से बनाया है हमारी माँ के साथ साथ।
तो इसमें विजिट करना चाहूँगा भैया, मैं घूमना चाहूँगा एक बार।
आओ आओ, ये आपका मकान है, हमारा नहीं है। गांव में जो है अतिथियों को बड़ा सम्मान देते हैं।
जी चलिएगा।
आप हमारे अतिथि हैं, बहुत दूर से आए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी।
अपने पिताजी की मूर्ति को अपने घर में ही जगह दी है ताकि सुबह ही हमारे सभी बच्चों को, घर में जो भी सदस्य है सबको इनका दर्शन हो जाए।
जी। अरे आपने गाड़ी कब ली थी भैया?
<laughs> गाड़ी मैंने अभी एक ही साल हुआ है, ज़्यादा नहीं।
मकान की आपकी ऊंचाई देख रहा हूँ, इसकी ऊंचाई कितनी होगी?
जी जी जी। ऊंचाई लगभग दो मंजिल अगर हम देखें तो लगभग 22 फुट के लगभग है। 11 फुट पे इसका टपाव है। 7-8 फुट भराव कराया था, उसके बाद फिर ये मकान बनाया। फिर भी गांव में जैसे बाजार में रहता है ना, सेफ्टी की पर्पज से हमने बिल्कुल क्लोज करके बनाया।
हम्म।
एक ही गेट है पूरे मकान का। यहाँ रात में मतलब इस गेट को लगाया और फिर अंदर निश्चिंत होकर सो गए।
हम्म।
ये नहीं कि चारों तरफ जैसे होता है ना कि दोबार है या ये जैसे बरामदे हैं उस टाइप का ना बना के इस तरह ये बनाया।
हम्म।
तो मकान में अंदर घुसते ही एक तो किसान भी हैं, गांव के लोग शाम को आते हैं, बैठते हैं और सभी गांव के बड़े बुजुर्ग भी बैठते हैं। तो सबसे पहले हमने कोशिश की कि नीचे को हम पूरा पूर्ण रूप से बैठक बनाया।
तो ये भैया किसी आर्किटेक्ट से कराया था या मिस्त्री?
नहीं, थोड़ी सलाह थी आर्किटेक्ट की, लेकिन शुरुआत तो हमने ऐसी की थी। फिर बाद में थोड़ा सा एक मेरा मिलने वाले थे वो आर्किटेक्ट, उनकी सलाह से फिर अच्छा बन गया। ये मैंने सबसे बड़ा ये बनाया कि इसमें 40 बाई 40 का मीटिंग हॉल है ये।
हम्म।
अभी बल्कि थोड़ा सा ये है कि अभी यहाँ सोफा वोफा वो अभी बनने डाल रखे हैं, वो आए नहीं है। तो ये पूरा मीटिंग हॉल है। मैं मानता हूँ कि लमसम 40 50 60 लोग इसमें एक साथ बैठ के आराम से चाय पी सकते हैं, बातें कर सकते हैं। ये हमारे <laughs> दादा दादी हैं।
जी, क्या नाम था इनका?
ये गोपीचंद, स्वर्गीय गोपीचंद तो हमारे दादा हैं और हमारी दादी का नाम था राम प्यारी। ये हमारा मंदिर है। हमारी माता जी हैं तो वो सुबह उठ के यहाँ पूजा करती हैं, फिर बच्चे बच्चे।
माता जी का नाम?
माता जी हमारी राजवती, हमने अपने इस भवन का नाम भी राजवती भवन करके हमने बनाया है। ये गेस्ट रूम है हमारा छोटा, लेकिन माता जी ही इसमें रहती हैं। ये स्पेशल माता जी का रूम है और ये हमारे पिताजी और माता जी हैं। जब हम कभी पैदा हुए थे तब का फोटो है।
हम्म।
इसी तरह के दो रूम बड़े यहाँ हैं। ये एक ये है, ये रूम है इसी तरह, बिल्कुल बिल्कुल इस तरह के दो जीने हमने मकान में बनाए, एक उधर एक इधर।
जी। एक आपका ये वाला रूम हो गया। जी। और जैसे मैं भैया इस पर पत्थर देख रहा हूँ, पत्थर कौन सा लगा हुआ है?
पत्थर इसको ग्रेनाइट बोलते हैं।
हम्म।
हालांकि ये कोई स्पेशल नहीं है, सभी के जीनों में ऐसे ही लगता है।
जी।
तो ये ग्रेनाइट पत्थर है।
जी, और कहाँ से मंगवाया था जी?
ये अब तो हम तो लोकल मार्केट से ही लेके आए हैं, बाकी नीचे का जो पत्थर था वो मैं कोट वहाँ से लेके आया था, किशनगढ़ से। और ऊपर फिर हमने ऐसे ये बारह बाई चौदह के ये दो रूम, ये बच्चों का रीडिंग रूम है, पढ़ता है।
ये आपका हो गया। ये आपने डिज़ाइन बहुत बढ़िया दे रखा है, इसमें फोर सीलिंग वगैरह ये सब।
फॉर सीलिंग अच्छी है। हाँ टाइल ये वैसी टाइल है ये।
हम्म ये आपने टाइल वगैरह लगवाई है यहाँ पे?
हाँ ऊपर जो है ना पत्थर ज़्यादा काम नहीं होता तो टाइल अच्छी लगती है। हमने डबल रसोई बनाई है, डबल पोर्शन बनाया ना, तो ये इस ये रसोई है, ओपन किचन है, और ये दूसरी ओपन रसोई है।
हम्म। ये आपकी ओपन किचन है बिल्कुल। हम्म।
और यहाँ ये फिर बेडरूम आ गया हमारा इस तरह के। हाँ दो बेडरूम ऐसे हैं कि अटैच बाथरूम, दो बेडरूम बनाए।
ये बाहर की साइड जा सकते हैं क्या इसमें?
बाहर की साइड ये, हाँ इधर बाहर अपना वेंटिलेशन के लिए, हाँ शाम को, और ये गैलरी वगैरह।
थोड़ा शाम वगैरह को बाहर क्या घूम लिए यहाँ पर आकर।
मैं बाजार में भी जाके रहा हूँ, एक मकान हमारा दिल्ली में भी है, लेकिन मेरा मन नहीं लगा भाई।
हम्म।
वही सारी सुविधाएं जब हम गांव में किसानों को मिल रही हैं, बाजार से अच्छा जीवन हमें गांव में लगता है। बालकनी है, कभी शादी बारात कोई आती है तो यहाँ बैठ के।
जी। हम्म। और ये कौन सा पोर्शन है भैया?
ये पोर्शन मैंने दो रूप से बनाया था, सजावट के रूप से भी, फिर यहाँ बैठ के बहुत अच्छा लगता है। बरसात में हवा आर पार जाती है। एक शीशे का कमरा बना दिया, पूरा शीशे में, बाहर से ऐसी दिखाई देता है जैसे आप शीशे के रूम में बैठे हो।
जी ये पूरे शीशे में आपने पूरा कर रखा हम्म। और ये पूरा खेत ही खेत है दूर दूर तक।
सारा खेत ही खेत।
और अगर टोटल कमरों की बात करें तो कितने होंगे भैया आप इस यहाँ पे?
और कमरे लमसम हैं दस, दो हॉल हैं, दस रूम है, और ऊपर ये अपना शीश महल है ही हमारा।
जी।
ये आपको तीसरी मंजिल पे भी आ गए यहाँ, ये टॉप आ गए आप यहाँ से, मतलब यहाँ से आप पूरा क्षेत्र देख सकते हैं।
और ये बिल्कुल टॉप पे आ गए।
सिग्नेचर ब्रिज भी यहाँ से क्लियर दिखाई देता है जिस दिन बारिश होती है।
यहाँ से अच्छा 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 मतलब सब बारिश पड़ने साफ़ हो जाता होगा सब व्यू।
हाँ वो दिख रहा सामने सिग्नेचर ब्रिज ही है वो।
कितने एरिया में हो गए?
ये लमसम जो सारा मकान है वो सात सौ आठ सौ गज में बना हुआ है।
हम्म।
बाकी जो कवर्ड एरिया है इसके आप ये मानो जो कवर्ड एरिया है ये लमसम साढ़े तीन सौ चार सौ गज के लमसम कवर्ड एरिया।
हम्म।
ये राजवती कुंज बनाया हमने, अभी मैंने आपको बताया था ना, हमारी माता जी का नाम राजवती है, ये पिताजी का नाम स्वर्गीय ब्रह्मपाल सिंह है, तो हमने घर का अपने पूरे भवन का नाम राजवती कुंज बनाया है।
जी। जी।
ये हम दो भाई हैं, मनोज कसाना और प्रमोद कसाना। ये हमारा ये सारे पशु हैं और ये हाँ ये सारे पशु हैं हमारे।
जी चलिएगा भैया दिखा दीजिएगा आगे। जी।
और ये बल्कि बड़े भाई हमारे घोड़ी घोड़ा भी रखते हैं तो उनकी गाड़ी है ये।
जी।
और ये भैंस हैं, गाय भी पालते हैं, भैंस भी पालते हैं।
जी ये आपका पूरा पुराने वाला घर है?
पूरा हाँ पुराने वाला घर है, बीच में से हमने थोड़ा सा उखाड़ के उसकी ईंट निकाल ली थी, बाकी ये पुराना ये लगभग बारह सौ पंद्रह सौ गज के लगभग है।
जी कितना बड़ा होगा ये?
यहाँ एक फैमिली भी रहती है जो हम पशुओं को देखभाल करती है।
हम्म। खेती बाड़ी से भी आप जुड़े हुए हैं।
बिल्कुल पूरा जुड़े हुए हैं कि वहीं से न्यार आता है, वहीं से खाते हैं। ये बोला ये छोटी रिक्शा है, इसी से वहाँ बच्चे जाते हैं और ज्वार बाजरा जो भी काट के इससे लाते हैं।
तो दोस्तों इस वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, हमारे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। धन्यवाद।